बहुत क्रिस्पी हो रहे हैं ये। आपको दिखाती हूँ मैं कितने क्रिस्पी हो रखे हैं। तो इस तरीके से आप देखिए कितना क्रिस्पी हो रखा है, काफ़ी गर्म है फ्रेंड्स अभी। और मैं आपको दिखाती हूँ कितना अच्छा हमने बनाया है इसको। आप प्लीज़ ट्राई कीजिए उसको एक बार, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बने हुए हैं। मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए कितना कोकल बना है ये, बिल्कुल पुए जो आप बनाते हो, पुए ये देखिए पुए जो आप बनाते हो वो बनाते हो थोड़े सॉफ्ट। मैंने बनाए हैं ये आटे के मीठे वाले बड़े, बहुत ही टेस्टी बने हैं ये। तो पुए का पेस्ट थोड़ा लूज़ होता है, बस ये थोड़ा सा टाइट है।
राधे कृष्णा फ्रेंड्स, kirti Goel rasoi mein aapka बहुत-बहुत swagat hai. मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मीठे वाले आटे बड़े की रेसिपी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बड़ा स्पून है जो आटा नापने के लिए होता है। इसको डेढ़ स्पून मैंने आटा लेना है। अभी मैंने एक स्पून आटा लिया हुआ है। एक medium size का फुल बाउल मैंने यहाँ पे लिया हुआ है चीनी। तो पहले हम आटे में ऐड करते हैं पानी। तो यहाँ पर हम लेते हैं पानी, थोड़ा थोड़ा करके हमको पानी इसमें ऐड करना है। इस तरीके से हमें मिक्स करना है इसको। हम आटे को मिक्स करेंगे पानी में। ये देखिए इस तरीके से हमने आटा मिक्स करना है पानी में। एक साथ नहीं डालना है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा पतले बैटर का इस्तेमाल नहीं करना है। थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। हमने मिक्स कर लिया है आटा अच्छे से। और फ्रेंड्स मैं आपको दिखा नहीं पाई हूँ, बट मैंने यहाँ पे हाफ स्पून यहाँ पे जो आटा नापने वाला था वो आटा ले लिया था और मिक्स कर लिया है। और अभी मैंने चीनी ऐड की है यहाँ पे। चीनी हम थोड़ा थोड़ा कर कर ही ऐड करेंगे इस तरीके से। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। देखिए हम इस तरीके से मिक्स करें। आप नॉर्मल पुए बनाते हो फ्रेंड्स, जो पूड़े बनाए जाते हैं उसको घोल बना के हम रख देते हैं आधे घंटे एक घंटे के लिए, सॉफ्ट हो जाता है, उसके बाद बनाते हैं तो वो गुलाब जामुन की तरह बिल्कुल सॉफ्ट बनते हैं। बट इसको बनाने के लिए हमको दस से पंद्रह मिनट मुश्किल से ही रखना होता है, दस मिनट काफ़ी है। तो उसके बाद हम उसके बड़े उतारते हैं जो aata bada होता है। तो आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा थोड़ा करके चीनी इस तरीके से मिलाई है। इसको हम रख देंगे अभी जब तक हम तैयार करते हैं gola कसकर। gola मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, इसको मैं कद्दूकस की सहायता से कसूँगी। बहुत ज़्यादा हमें नहीं लेना है, थोड़ा सा ही लेना है।
अब देखिए मैं इस तरीके से इसको कसूँगी। gola काफ़ी हार्ड हो रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि जब हम फ्रिज में gola रख देते हैं तो उसका घी उसमें टाइट हो जाता है थोड़ा सा, gola बहुत हार्ड हो रहा है। आप चाहें तो गोले को आधे घंटे के लिए फ्रिज से बाहर निकाल कर उसके बाद कस सकते हैं, और अगर आपके घर पे बाहर ही रहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हम फ्रिज में रख देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सामान हमारा पूरी तरीके से रेडी है aata bada banane ke liye. तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिया है चार से पाँच मैंने ilaychi का पाउडर बना के रखा है, चार से पाँच ilaychi हरी वाली, और यहाँ पे gola कस के रेडी है। और आटे में फ्रेंड्स मैंने 2 पिंच khana soda ले लिया था, तो वो मैं मिक्स कर रही हूँ। देख सकते हैं आप, वाइट वाइट नज़र आ रहा है आपको। आटा देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, थोड़ा सा टाइट ही है, ये देख सकते हैं आप। और चीनी भी इसमें अच्छे से अभी घुली नहीं है, हमें इसी तरीके से बैटर इस्तेमाल करना है। कढ़ाई का oil गर्म हो गया है फ्रेंड्स, कढ़ाई मैंने रख दी थी गर्म होने oil के साथ। देखिए आप, इस तरीके से हमने बड़े बनाने हैं, थोड़ा स्पेस देकर ही बनाना है जिससे कि आपस में चिपके ना। आप जब पूड़े बनाते हो फ्रेंड्स तो वो फूल का डबल हो जाते हैं, बट ये ऐसे नहीं होंगे क्योंकि ये मैंने थोड़ा सा टाइट बैटर लिया है, चीनी को बहुत ज़्यादा घुलने का टाइम नहीं दिया है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में एकदम कुरकुरे से। तो आप भी ट्राई करिए, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। थोड़ा सा पोहे की स्वाद से हटकर है ये, और इसमें लगभग स्वाद ऐसा आता है जैसे हम बालूशाही खा रहे हों, बालूशाही जैसा टेस्ट आ जाता है इसमें। आप भी ट्राई करें aata bada, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनता है। तो इसी तरीके से हमने अपने aata bada तैयार कर लेने हैं। धीमी धीमी आंच पर इनको सेकना है। आप देख सकते हैं कितने अच्छा कलर आ रहा है इनमें। बिल्कुल भी तेज़ आंच पे हमें नहीं सेकना है, हल्की हल्की गैस की फ्लेम रखनी है। इससे क्या होगा, अंदर तक बढ़िया से सिक कर रेडी हो जाएंगे ये। ये कितना बढ़िया लग रहे हैं देखने में। देखिए लगभग सिक गए हैं बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से। कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आ रहा है इनमें, और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट है ये, बहुत ही हटकर टेस्ट है। आप इस तरीके से aata bada बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है फ्रेंड्स, क्योंकि aata bada हमारे रेडी हो गए हैं। थोड़ा सा मैं इनको इसलिए पलटती हूँ गैस बंद करके भी, क्योंकि काफ़ी oil गर्म होता है, इस वजह से एकदम मैं नहीं निकालती हूँ इनको कढ़ाई से बाहर। थोड़ा गैस की फ्लेम बंद करके फिर उसके बाद आराम से इनको चार पांच बार पलट के फिर निकाल लेती हूँ।
देखिए आप कितना बढ़िया से रेडी हुए हैं। अब हम इनको क्या करते हैं, एक ट्रे में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे aata bada बने हैं। आपको पसंद आते हैं लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। और thank you so much friends, kirti Goel rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। राधे कृष्णा फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको aata bada recipe कैसी लगी, आप प्लीज़ बताइएगा मुझे।